सो हेलो एवरीवन यार, आज की वीडियो में तुम्हारा बहुत बहुत स्वागत है यार। आज की वीडियो होने वाली है अपने चैनल की one of the most most demanding video जो होने वाला है यार college review of GBPIT Pauri, ठीक है। College review of GBPIT Pauri भी कह सकते हैं, GBPEC पौड़ी गढ़वाल भी कह सकते हैं, गुड़दौड़ी भी कह सकते हैं इस कॉलेज को। साथ ही साथ यार आज इसे हम कंपेयर करेंगे GBPUAT यानी पंतनगर के साथ, और तुम्हें बताएंगे यार ये कैसा कॉलेज है, सब कुछ बता देंगे, ठीक है। इसके बारे में ए टू जेड डिटेल बताएंगे, ठीक है। काफ़ी पॉपुलर ये कॉलेज है, ठीक है, उत्तराखंड का, और काफ़ी डिमांडिंग वीडियो भी थी अपने चैनल पे, ठीक है, कि इसका रिव्यू चाहिए भैया, कैसे भी करके फटाफट लाओ, ठीक है। तो यार एकदम डिटेल रिव्यू होने वाला है। वीडियो थोड़ी सी यार लंबी हो सकती है क्योंकि हमने सारी डिटेल को ध्यान दिया गया है, ठीक है। ये जो पीडीएफ भी है यार वो मैंने अपनी एक स्कूल की जूनियर से बनाया है, जिसका पिछले साल मैंने एडमिशन कराया था पौड़ी में, ठीक है। तो यार पीडीएफ तक यार वहाँ के स्टूडेंट से बनाई हुई है और एकदम यार अच्छे से डिटेल में मैंने पूरा इसके बारे में जांच पड़ताल करी है हर चीज़ के बारे में, और इस वीडियो को तुम्हारे साथ लेके आया हूँ। और यार इसका कंपैरिजन भी करूँगा, सारी चीज़ें आज होने वाली हैं, ठीक है, इस चैनल पे इस कॉलेज के बारे में। So without wasting any time करते हैं यार इस रिव्यू को स्टार्ट। सो यार ये है GBPIT Pauri Garhwal, ठीक है। ये लोकेटेड है यार गुड़दौड़ी में। गुड़दौड़ी यार एक जगह है जो पौड़ी से थोड़ा सा पहले आती है, ठीक है, थोड़ा सा पहले मतलब आधा घंटा पहले की दूरी पे आती है। यहाँ पे मैंने यार दो खूबसूरत सी फ़ोटो लगाई है, ठीक है। इसको जूम करके दिखाऊंगा बिल्कुल, क्योंकि यार एकदम जूम करने वाली चीज़ है, ठीक है। एकदम समझ रहे हो, हिमालय के नीचे तुम्हारे मतलब हॉस्टल भी चल रहे हैं, कॉलेज भी चल रहा है, और वो भी मतलब एकदम सरकारी है, ठीक है कॉलेज। क्योंकि यार ऐसे जो कॉलेजेस होते हैं एकदम जो हिल स्टेशन में लोकेटेड होते हैं उनकी फ़ीस बहुत ज़्यादा होती है, बीस बीस पच्चीस पच्चीस लाख, लेकिन ये वाला नहीं है भाई, एक लाख रुपए साल की फ़ीस है, सब मिला लो अपना हॉस्टल में, ठीक है। आगे चल के बताऊंगा यार फीस वीस, अभी इतना नहीं बताता हूँ, ठीक है। बाकी ये गेट है यार खूबसूरत सा, ठीक है, खूबसूरत सी लोकेशन में लोकेटेड है, ऋषिकेश जैसी जगह के पास है यार, तो डेफिनेटली खूबसूरत होना ही है ऐसे, ठीक है। अब बात करते हैं यार सबसे पहले इसकी स्टैट्स एंड रैंकिंग की। तो इस्टेब्लिश्ड हो गया था नाइनटीन एटी नाइन में, तो ऐसा नहीं है कि यार एकदम नया कॉलेज है, अभी कोई चार पाँच साल पहले हुआ है, ऐसा कुछ नहीं है, पुराना कॉलेज है, अच्छा खासा एलम नेटवर्क है, ठीक है इसका। बाकी है इंस्टीट्यूट टाइप की बात करें तो ऑटोनोमस कॉलेज है, ठीक है। फंडिंग टाइप की बात करें जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है स्टेट गवर्नमेंट एडेड, ठीक है। स्टेट गवर्नमेंट एडेड है यानी कि उत्तराखंड सरकार चलाती है इसे, तो 85% सीट्स तुम्हारी, 85% सीट्स तुम्हारी रिजर्व होंगी अगर तुम हो यार उत्तराखंड डोमिसाइल वाले बच्चे, ठीक है। तो मतलब समझ रहे हो एकदम कम रैंक में तुम्हें कॉलेज मिलेगा उत्तराखंड डोमिसाइल वालों, तो यार ले लेना इसमें एडमिशन, ठीक है। कैंपस एरिया की बात करें तो 170 एकड़ भाई, मतलब कुछ कॉलेजों में यार 30 40 50 एकड़ के कैंपस होते हैं, और यहाँ है यार 170 एकड़ का, समझ रहे हो यार, अच्छा खासा कैंपस है, ठीक है। कैंपस में कोई कमी नहीं है। कनेक्टिविटी भाई, अब पहाड़ों में है तो भाई सबसे बड़ी चीज़ हो जाती है यार कनेक्टिविटी, भैया आप पहुँचेंगे कैसे, मतलब ऐसा तो नहीं है नदी वदी तोड़नी पड़ेगी, नहीं भाई ऐसी दिक्कत लेने की बात नहीं है। अगर तुम यार बाय एयर आ रहे हो, बाय एयर तभी आओगे यार अगर बाहर के स्टूडेंट हो, ठीक है। तो मैं तुम्हें बता देता हूँ जॉली ग्रांट एयरपोर्ट 140 किलोमीटर की दूरी पे है, जो कि देहरादून में है, फिर तुम्हें बस वस करके आना पड़ेगा। अगर यार तुम रेलवे से आना चाहते हो तो ऋषिकेश में है रेलवे स्टेशन, जो कि 104 किलोमीटर दूर है। बाकी यार बस से आना चाहते हो तो पौड़ी बस स्टेशन है, ठीक है, पौड़ी, जो कि 11 किलोमीटर दूर है, यानी कि ये गुड़दौड़ी है, ये पौड़ी है, ये ऋषिकेश है, ठीक है। ऋषिकेश से पौड़ी आओगे बस से, फिर यहाँ से ग्यारह किलोमीटर ही है तो यहाँ से टैक्सी में आ जाओगे, ठीक है। मतलब एकदम समझ रहे हो, डिटेल में मैं तुम्हें समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि कैसी कनेक्टिविटी है, ठीक है। यहाँ पे नेक्स्ट बात करते हैं यार eligibility and mode of admission की। भैया एलिजिबिलिटी तो बताओ कौन कौन एलिजिबल है, क्या सिर्फ उत्तराखंड वालों के लिए है या हम बाहर वाले भी इन हैं? तो भाई बाहर वाले भी इन हैं, ऐसा नहीं है सिर्फ उत्तराखंड वालों के लिए, बाहर वाले भी इन हैं। हालांकि फिफ्टीन परसेंट ही होती है, ठीक है, तो थोड़ी सी रैंक हाई जाती है। बाकी कट ऑफ वाली वीडियो यहाँ पे देख सकते हो यार, तुमने हमने पहले ही बना दी थी इसकी। एडमिशन बेसिस की बात करें तो यार JEE के बेसिस पे होता है, UTU Counselling होती है। बाकी UTU Counselling तुम्हें पता है मैं करवाता हूँ, तुम्हें अगर वो लेनी है मेंटरशिप पर्सनल तो डिस्क्रिप्शन में गूगल फॉर्म है, तुम उसको भी भर सकते हो। बाकी यार बायोटेक में यार हो जाता है एडमिशन ट्वेल्थ के बेसिस पे, बाकी यार JEE के मार्क्स के बेसिस पे होता है। UTU Counselling होती है, उसके बाद स्पॉट राउंड्स होते हैं। बाकी यार स्कॉलरशिप वगैरह भी रहती है यहाँ पे, ठीक है, अगर यार डिफरेंट कैटेगरीज की रहती है, ठीक है, एनएसपी में होती हैं वो, वो तुम्हें यार कॉलेज जाके ही पता चल जाएगा। जैसे तुम्हारा एडमिशन होगा तो वो लोग तुम्हें बता देंगे कि तुम्हारे लिए कौन कौन सी स्कॉलरशिप अवेलेबल है। बाकी यार एडमिशन फॉर्म लिंक यानी यूके टेक का डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। बाकी यार क्वेरी वेरी तुम्हें अगर पर्सनल काउंसलिंग लेनी है तो उसका भी डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वो तुम भर सकते हो। फोर नाइन्टी नाइन उसकी हमारी फीस रहती है, ठीक है, फोर नाइन्टी नाइन। बाकी जब तक तुम्हारा एडमिशन नहीं होता तब तक तुम्हारा पूरा सपोर्ट बने रहता है उसमें। बाकी यार भैया बताओ कौन कौन से कोर्सेज हैं यहाँ पे, ठीक है। तो कोर्सेज की बात करें तो B Tech, M Tech, P H D, M C A, ये सारे कोर्सेज तुम कर सकते हो। ब्रांचेस की बात करें तो यार C S, C S A M L, E C, electrical, mechanical, civil, manufacturing and production, biotechnology जैसी ब्रांचेस यहाँ पे देखने को मिलेंगी। बाकी यार रेनबो की खूबसूरत सी फोटो यार यहाँ पे मैंने डाल दी, ठीक है, तो ये तुम देख सकते हो रेनबो है और यहाँ पे ये कॉलेज है, ठीक है। तो यार लोकेशन की ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, मतलब समझ रहे हो तुम, मतलब कहीं घूमने की ज़रूरत नहीं है यार, तुम्हारा कॉलेज ही मतलब कहो ना, मतलब कहते हैं ना कॉलेज ऐसी जगह चुनो कि चार लोग कहें जन्नत में तुमने कॉलेज बनाया, ठीक है, तो मतलब बिल्कुल वो वाला सीन होने वाला है। तो ऐसी जगह पे ये कॉलेज है और फीस वीस भी बहुत कम है यार, चार लाख रुपए में पूरा बीटेक हो जाता है, ठीक है। यहाँ पे बात करें प्लेसमेंट की, भैया बीटेक तो करा दिया चार लाख में, उसके बाद नौकरी मिलेगी या नहीं? अरे बिल्कुल मिलेगी भाई, सबको मिलती है, तुम्हें भी मिलेगी, ठीक है। ऑन एन एवरेज पाँच लाख की नौकरी मिलेगी, ठीक है, अच्छे हो पढ़ाई में तो दस लाख तक की मिल जाती है। मेजर रिक्रूटर तुम देख सकते हो कौन कौन से हैं यहाँ पे, ठीक है, तो प्लेसमेंट हो जाती है यार। कंप्यूटर साइंस ईसी वाले हो फिर तो डेफिनेटली हो जाएगी। बाकी एक्सेप्शनल केसेस में यार अच्छे अच्छे प्लेसमेंट्स लगते हैं, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, पढ़ लो, ठीक है, न्यूज़पेपर कटिंग डाल दी थी तुम्हारे लिए। बाकी फैसिलिटी क्या है भैया, भैया फैसिलिटी तो बताओ, अब चार लाख में है तो फैसिलिटी तो होगी ना भैया, क्यों नहीं होगी यार, फैसिलिटी डेफिनेटली होगी। जितनी भी लैब्स हैं यार सारे तरह की लैब्स यहाँ पे अवेलेबल हैं, स्पोर्ट्स सारे अवेलेबल हैं यार, cricket, badminton, volleyball, table tennis. हालांकि यार स्विमिंग पूल, हॉर्स राइडिंग इस टाइप के नहीं मिलेंगे, ठीक है। इस टाइप के लेने हैं तो तुम पच्चीस लाख वाले कॉलेज में जाओ, ठीक है, पच्चीस लाख जहाँ फीस होती है, ठीक है। ऐ-, ऐसे किसी को ट्रोल नहीं कर रहा हूँ यार मैं, ठीक है, कि पच्चीस लाख लेना गलत है बीटेक के लिए, ठीक है, लेकिन वहाँ पर तुम्हें वो वाली एक्टिविटीज़ मिलेंगे। अगर तुम्हारे पास बहुत पैसा है तो तुम डेफिनेटली उन प्राइवेट कॉलेजेस में जा सकते हो, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन अगर तुम्हें सस्ते में बीटेक करना है और बाकी फैसिलिटी भी अच्छी चाहिए तो ये सरकारी कॉलेजेस भी तुम्हारे लिए जिंदा हैं आज भी, ठीक है। बाकी थ्री स्टोरी लाइब्रेरी तुम्हें देखने को मिलेगी, ठीक है, यहाँ पे फोटो भी डाल रखी है, क्लासेस की भी फोटो डाली है यार, बहुत सुंदर क्लासेस है, मतलब मैंने क्लासेस देखी, पंतनगर से अच्छी क्लासेस हैं, ठीक है। सैडली कहना पड़ा, वैसे इसको पंतनगर से एक नीचे गिनता हूँ मैं, ठीक है, रैंकिंग में, बट पंतनगर से भी अच्छी क्लासेस अब यहाँ पे बन चुकी हैं, ठीक है। ये एक बहुत अच्छी चीज़ है यहाँ के बारे में, ठीक है। बाकी बात करें यहाँ फूड आउटलेट्स भी अवेलेबल हैं, ठीक है। कैंपस के अंदर तो खाने पीने की व्यवस्था तुम्हारी हो जाएगी, कैफ़े वैफे सब हैं, ठीक है। बाकी यार क्लब्स कमेटी सारी हैं यहाँ पे एक्टिव रहती हैं। बाकी फेस्ट का नाम बात करें तो गूंज और जोश नाम के फेस्ट होते हैं। बाकी यार कंप्यूटर लैब है, ठीक है। तो सारी चीज़ें हैं भाई, ऐसा नहीं है पहाड़ में है तो भाई बिल्कुल मतलब समझ रहे हो ना तुम, कंप्यूटर कंप्यूटर सब है, ठीक है, सब मिलेगा तुम्हें देखने को। बाकी बात करें फीस की तो यार यहाँ पे डिटेल सेमेस्टर फीस दी दे रखी है, ठीक है। B tech first year thirty seven thousand है, ठीक है। इसमें ट्यूशन फीस और बेसिक फीस होती है, मेस फीस अलग होती है यार, मेस फीस सिक्सटीन थाउजेंड है, ठीक है। तुम्हारी हॉस्टल मेंटेनेंस ही है, तो समझ लो यार पचास पचपन हज़ार तुम्हारी फीस हो जाती है पर सेमेस्टर सब कुछ मिला के। और यार अगर स्कॉलरशिप वाले हो तो वो भी तुम्हारे ना रिटर्न हो जाती है, तो वो तुम पता कर लेना। बाकी यार स्कॉलरशिप पे वीडियो चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में बता दो, बना देंगे, ठीक है। हाँ थोड़ा गले में दर्द हो गया चिल्ला चिल्ला के, ठीक है। बाकी बाकी यार बात करें, ठीक है, स्कॉलरशिप्स वगैरह की, तो यार ट्यूशन फी वेवर वाली स्कॉलरशिप तुम्हें मिल जाएगी, ठीक है, वो पहले से ही होती है, सीट होती है। बाकी यार बाकी की स्कॉलरशिप तुम्हें कॉलेज आके मिलेंगी। बाकी फेलोशिप फॉर एम टेक यार पी एच डी ये सब चलते रहता है, ठीक है। बाकी यार हॉस्टल मेस फीस की बात करी जाए तो वो मैं तुम्हें बता दी सोलह हज़ार रुपये रहने वाली है, ठीक है। अब बात करें यार हॉस्टल मेस फैसिलिटी, ठीक है, हॉस्टल मेस है कैसी, तो यार ये हॉस्टल रूम की फोटो है, ठीक है, तो तुम देख सकते हो हॉस्टल रूम कैसा है। बाकी यार हॉस्टल रूम पता है पूरा तुम पे होता है कि तुम अपने रूम को कैसा रख रहे हो। बाकी यार खाने की कुछ फोटोज़, ठीक है, तुम्हारे लिए करा दी थी, ठीक है। तो यार एकदम डिटेल रखना चाह रहा था रिव्यू, तो एकदम हाँ सारी चीज़ें रखी। फीस वगैरह ये यार double and triple sharing room मिलते हैं तुम्हें एज पर रूम साइज, ठीक है। पीजी रूम भी तुम्हारे अवेलेबल हैं आसपास, ठीक है, पीजी रूम तुम्हें मिल जाएंगे। मेस फूड यार ठीक ठाक है हॉस्टल का, ठीक है, ऐसा नहीं है बहुत बुरा है, ऐसा नहीं है बहुत अच्छा है, ठीक है। और वेज फूड मिलता है जितना मुझे पता है, ठीक है, यहाँ नॉन वेज फूड में नहीं मिलता, वेज फूड मिलता है यार। और वैसे भी यार काफ़ी स्पिरिचुअल जगह है, आगे चल के बताता हूँ क्या क्या होता है, ठीक है यहाँ पे। तो यार फाइनल वर्डिक्ट की बात करें तो यार if you are not getting I I T और N I T and you want C S C at low rank with good placement opportunities, that too in low fees, ठीक है, और सरकारी कॉलेज चाहिए तो भाई तो इस कॉलेज की तरफ तुम देख सकते हो, ठीक है। काफ़ी अच्छा कॉलेज है और क्लाइमेट कंडीशन बहुत अच्छी है, ठीक है, मतलब बहुत अच्छी, ठीक है, अलग लेवल की क्लाइमेट कंडीशन है। दो चार यार इसकी की पॉइंट बताता हूँ अच्छे। हेल्थ केयर फैसिलिटी काफ़ी अच्छी है, ठीक है, यहाँ पे। ये यार मैंने सरकारी कॉलेजेस में देखा है यार, अगर तुम बीमार बीमार पड़ जाते हो ना तो यार हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ अच्छी होती है, मतलब एम्बुलेंस वहाँ पे होती हैं और जितना भी तुम्हारा खर्चा होता है ना, जैसे मेरी एक फ्रेंड है तो वो बता रही थी यहाँ पे हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ इतनी अच्छी हैं कि वो बीमार पड़ी थी तो उसका जितना बिल था यार वो सब कॉलेज वालों ने ही दिया था। बाकी पंतनगर में भी यार मेरे एक, एक आधा फ्रेंड है तो वो बीमार पड़े थे तो तीन चार दिन अगर एडमिट भी रहते हैं तो यार कॉलेज ही सब पे करता है। बस ये है कि तुम्हें पहले इन्फॉर्म करना होता है कि भाई हम बीमार पड़ रहे हैं, ठीक है। बाकी यार स्पिरिचुअल एरिया, ठीक है, ऋषिकेश के पास है, स्पिरिचुअल होगा तो यार भंडारा भंडारा यहाँ चलते रहता है और एक जागर करके चीज़ होती है तो वो भी तुम्हारी चलते रहती है, ठीक है। बाकी यार टूरिज्म बहुत अच्छा है तो स्कूटी स्कूटी रेंट पे मिल जाती है चार सौ रुपये में और अच्छा खासा घूमने का एरिया है। तो यार ये सब चीज़ें भी बताना बहुत ज़रूरी हो जाता है यार कॉलेज रिव्यू में, क्योंकि कॉलेज जा रहे हो यार पढ़ाई लिखाई ज़रूरी है, नो बट मौज मस्ती भी ज़रूरी है, ठीक है। तो ये चीज़ें तुम्हें मैंने बता दी।
बाकी यार मेरे सोशल मीडिया लिंक्स है, तुम मुझे यहाँ पे फॉलो और सब्सक्राइब कर सकते हो। आई होप तुम्हें यार ये वीडियो पसंद आई है। वीडियो पसंद आई है तो यार सौ लाइक का टारगेट रखा है, कर दो, और 2.5 के सब्सक्राइबर का टारगेट है वो भी पूरा कर दो। बाकी यार तुम पर्सनल काउंसलिंग ले सकते हो, ठीक है, हम लोगों से। उसमें यार हम पर्सनली तुम्हें गाइड कर रहे होंगे बेस्ट कॉलेज के लिए और बेस्ट ब्रांचेस के लिए, और जितने भी यार तुम्हारे डाउट होते हैं एज अ ट्वेल्थ ग्रेडर, ठीक है, कि आगे करना क्या है जीवन में, तो वो तुम ले सकते हो। फोर नाइन्टी नाइन फीस रहेगी यार, जब तक तुम्हारा एडमिशन नहीं हो जाता तब तक ये वैलिड रहेगा। गूगल फॉर्म डिस्क्रिप्शन में उसे भर देना, उसमें अपना कॉन्टैक्ट नंबर डाल देना, हमारी टीम तुम्हें कॉन्टैक्ट कर लेगी। आई होप तुम्हें वीडियो पसंद आई होगी। मिलेंगे तुमसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, have a great day.
Microphone check, make it a microphone check. Give it a microphone, I make the make it a microphone dead. Don't step to me, newbie. I could truly be moody. I could have played the fucking Grinch in the movies. I've been a part-time shadow cat. Part.